Hey guys, welcome back to administrative thinker, public administration पढ़ रहे हैं, और इसके अंदर हम पहले चार्थ पांस theorist को अच्छे इस डिटेयल में डिसकस कर चुके हैं, आज पढ़ेंगे चेस्टर बर्नाड के बारे में, चेस्टर बर्नाड की जब थेयरी एक्चुली थोड़ी बड़ी है, तो इसको दो पार्ट में हम डिसकस करेंगे, एक पार्ट में पूरा काफी बड़ी वीडियो हो जाए, करीविन एक घंटे से ज्यादा की भी हो सकती है, तो इसको दो पार्ट के अंदर डिवाइड करेंगे, हम 30-30 मिनट की दो वीडियो होगी, और चेस्टर बर्नाड काफी इंपोर्टेंट है, पह satisfaction करना है, हम यह भी पता होगा है, कैसे introduction करना है, कैसे body कैसे conclusion लिखना है, और वही question उठाएंगे जिल्के में थोiggly पूछे है, तो इसके कोई tension लेने की बात नहीं है, पहले थोड़ा सा knowledge होनी जरूरी है, और thinker को, मैंने 11 दी इंचर का वीडियो तियार कर ली है, सिर्फ रिकोर्ड बचा है, तो वो रिकोर्डिंग होते ही आपके सारी thinkers में डाल दूँगा, उसके बाद 5 thinkers, 6 thinkers और रह जाएंगे, तो उसका भी जल्दी कोशिश करके, तो सारे एक बार thinkers हो गए, तो आपका ये समझी कि first paper का, यानि कि 30% part आपका complete हो गया, और ये 30% ऐसा part है, जो सब सा complicated रहता है, ठीक है, चलिया, देखे, सबसे पहले, Chester Bernard क्या बोलते है, Bernard बोलते है, कि देखे, कोई भी, एक देखे, इनकी ठीरी ये बताते है, सबसे पहले, कि कोई भी जब organization है, जब organization बनाई जाती है, तो एक इंसान उसकी कुछ objective होता है, ठीक है, कोई भी objective है कि मैं ये organization बना रहा हूं, मुझे ये काम करना है, ठीक है, कोई भी उसका objective होगा, कोई भी goal होगा उसका, उसके साथ 2-4 लोग और जूड जाते है, वो लोग क्या करते है, उसकी मदद करते है, कहीना कि इन सारों की thinking एक होती है, कि ये objective हमारा है, हमें ये चीज़ प्रड्यूस करनी है, इससे इतना profit कमाना है, यानकि इनका एक fixed objective होता है, उसके तहत ही ये लोग सारे साथ आते हैं, तो यही बताते है, Chester Bernard, organization as in system of human cooperation, human की जो cooperation है, उससे ही organization का एक system बनाया जाता है, वही बता रहे हैं कि ये पूरे career की बात करें, तो सबसे ज़्यादा influential इनका जो कामरा वो रा function of executive, ये भी हम पढ़ेंगे आगे, ये सिर्फ एक intro की बात बता रहे हैं, अब यहाँ से start होते हैं, सबसे पहली बात बताते हैं, बर्नार्ट देखे, क्या बोलते है, organization जो है, system of cooperation of human activities, लोगों की जो human activities है, उसका cooperation को ही organization की system कहा जाता है, ठीक है, कोई भी organization लगाई, अब घर का ये काम लगई है, घर का काम भी, एक objective होता है, कि हमें ये काम करना है, साफ सफाई करनी है, तो सारे कोई किसी को कोई काम दे दी जाएगा, किसी को कोई काम दे दी जाएगा, लेकिन सबका एक काम होगा, कि घर की सफाई करनी है, ठीक है, तो इसी तरह बोल रहे है, organization का एक ही लोग आते हैं, human activities को cooperate किया जाता है, उसके system को ही क्या कहा जाता है, organization कहा जाता है, इसके बात बोलते हैं, but the individual human being possess limited power, यह कहते हैं, एक इंसान के पास limited power होती है, अब सबोज कि मैं ही आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, public administration की, और कोई मैं paper 1 बना रहा हूँ, लेकिन मैं paper 1 मुझे time लगेगा, अभी कोई मेरे साथ और cooperate कर रहा हो तो वो paper 2 बना रहा होता, ठीक है, तो इस तरह जल्दी काम होता, तो भही बोलते हैं, एक इंसान के पास एक limited power होती है, power of choices and constrained by factor of total situation of the cooperation, तो इसलिए बोल रहा है कि उसको, इस वाजए से और भी लोग जो same thinking रखते हो, सेम उनका objective हो, तो सारी लोग मिलते हैं, और उसके बाद ही वो कोई organization जो है वो बनाई जाती है, यह कहती है, most important limiting factor क्या है, सबसे ज्यादा कौन सी चीज है, जो limiting factor है, biological limitation, हमारी एक limitation है कि हमें इतने गंटे ही जग सकते हैं, इतने गंटे सोना भी पड़ेगा हमें, और क्या है हमारी physical, यह कि हमारी हिमत भी इतनी है कि अगर मैं 10 गंटे जग सकता हूँ, तो मैं 5 गंटे ही वीडियो बना सकता हूँ, उसके अलाव social, social भी कुछ है कि घर से घर पे भी बात करनी है, या और भी जो भी चीज़े हैं, तो यह बता रहे हैं कि एक इनसान की limitation होती है, requires that he adopts a group or non-personal purpose and takes into consideration the process of interaction, उसके बाद interaction शुरू होता है, अब किसी भी आप channel पे जाईए, मैं simple example दे रहा हूँ, ताकि आपको चीज़े समझाए, एक YouTube channel दीजिए, अब एक इनसान उसको run कर रहा है, तो उसको बहुत hard work करना पड़ रहा है, ना उसको follower आ रहे हैं, ना इतने views मिल रहे हैं, लेकिन उसी channel को अगर पांच लोग run करेंगे, तो सारों का objective एक ही है, कि मुझे, यानि कि लोगों को education देनी है, अब पांच लोग का एक objective होगा, एक ही platform पे होंगे, तो cooperation बढ़ेगी, और इस groups की interaction के कारण, जो ये limitations एक इनसान को आ रही थी, ये limitations नहीं इसके बाद Bernard कहते हैं कि organization as a system of consciously coordinated activities, एक साथ सब कोडिनेट करते हैं, forces of two or more person, दो या दो से ज़्यादा लोग होते हैं, in this emphasis, in this definition, he emphasized the system of interaction, तो इसमें बोल रहे हैं कि system of interaction से ही system of cooperation बनता है और उससे एक organization की formation होती है, ठीक है, सारा वही चीज़ बताना चाहरे हैं, इसके बाद इसके बाद बोलते हैं, it is a system composed of activity of, वही बात है, जो activities are different, different, उनको interact किया जाता है, वो interact करते हैं, communicate करते हैं, वही बाद बोलते है, by ability of such people to communicate with each other, उसकी willingness होती है, सब की, एक common purpose होता है, common goal होता है, communicate करते हैं, साथ में आते हैं, और फिर उस organization को आगे बढ़ाते हैं, यह कहते है raising the question is, why an individual should contribute, अब यह question उठता है, कि एक इनसान क्यों contribute करेगा, किसी activities के लिए, इसके लिए देखे एक यह theory देते हैं, यह कहते हैं, इनसान जो है, यह economic man नहीं है, सिर्फ पैसे के पिछे जोड़ता है, सिर्फ उसको profit चाहिए, यह बोलते हैं, यह बोलते हैं, यह बोलते है theory of contribution and satisfaction equilibrium, यह कहरे हैं, कोई इनसान क्यों coordinate करेगा, क्यों communicate करेगा, क्यों interact करेगा, उसके लिए यह theory define करती है, contribution, satisfaction, equilibrium, यह होना जरूरी है, उसके बाद ही इनसान जो है, किसी organization को आगे बढ़ाता है, अब देखिए, इसको समझाते हैं, यह बोलते है, contribution क्या है, which may be regarded in the term of organization as an activity are possibly only when it is advantageous to individual in term of personal satisfaction, किस इनसान को satisfaction मिलनी चाहिए, उसके हिसाब से ही वो contribute करता है, यह बोलना कि, suppose कि मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं, ठीक है, मैं education की वीडियो बना रहा हूं, इसका मतलब यह नहीं कि मुझे पैसा कमन है, मेरा पहला परपज पैसा नहीं है, मैं economic कर शुकू, तो यह बहुत से वेक्टर होते हैं, इसलिए बोलने कि personal satisfaction भी होता है, पैसा पैसा एक important नहीं है, सिर्फ एक organization को चलाने के लिए contribution, satisfaction, equilibrium, यहन कि अगर बंदा satisfied होगा, तभी वो contribute करेगा, और तभी यह दोनों में equilibrium आना जरूरी है, यह कहते है कि if a person gets back only what he puts in, there is no incentive अब इसमें एक चीज यह बताते हैं, अगर suppose कीजिए कि अगर एक इनसान suppose कीजिए कि इतनी मेहनत करता है कि उसको 100 रुपे मिलने चाहिए, लेकिन यह कहरे है कि अगर यह कहे है, इनसान को motivate नहीं करती है, यह satisfaction नहीं है, उसको क्या चाहिए, अगर 100 रुपे का काम कर रहा है तो इसको 120 रुपे मिले, शिर्फ मैं पैसे के टर्म में अभी बता रहा हूँ आपको, तो यह उसके लिए incentive, यह कहरे है कि जब तक incentive नहीं मिलता, इनसान satisfy नहीं होता, तो उसको अगर incentive मिलते है, suppose कि मैंने पूरे साल काम किया, अब दिवाली आने लगी, तो मैं किसी के जितना वो सोर पे काम किया, उसको सोर पे मिल गए, ना कोई social interaction है, ना कोई उसको प्रेज किया जा रहा है, उसकी परसंचा की जा रही है, ना उसको कुछ ऐसा, यह की motivation के लिए कुछ incentive दिया जा रहा है, तो बता रहे हैं कि इनसान satisfied नहीं होता, और उस case में वो satisfied नहीं के कान contribute भी कम करना, start कर देता है, यह कहता है, when he gets back, must give him advantage in term of satisfaction, which almost always means return in the different form what he contributes, तो जो वो contribute करता है, उसकी दूसरी form में, different form में, जब उसको return मिलता है, तब वो लगता है कि हाँ, वो satisfy हो गया, उसके लिए advantages है, और उसको contribute करना चाहिए, इसका आवाद है कि अलग-अलग inducement बताते ह या मिलते हैं, तो इनसान जो है motivate होता है, यह कहता है कि देखे, बर्नार्ड ने reject कर दिया, जो पहले एक viewpoint होता था, कि इनसान सिर्फ economic incentive की तरह बढ़ता है, यानि कि उसको पैसे ही matter करता है, उसके लिए, बर्नार बोलता है, ऐसा नहीं है, आप 50 रुपे का काम करें, और और यह बताते है कौन-कौन सी, सबसे पहले कहते है specific inducement, कैसे material inducement में आगे पैसा, या कोई gift मिल गया, या physical condition, आपको अच्छा environment मिला, उसको परसनल and non-material opportunity, जैसे आपको prestige मिल गई, personal power आपको दे दी गई, कुछ distinction आपको दे दिया गया, या desirable physical condition, काम के जगा पे अच्छा environment दिय आइडिया गया, ideal benefactions, यान की क्या हुआ, workmanship आपको थोड़ा pride वगरा मिल रही है, आपको कोई चीज करने में, adequacy आपको दे गई, altruist service आपको मिली for family and others, ठीक है, यान की आपके लिए घर के लिए कुछ ऐसा दे दिया, की कोई ऐसी चीज दे दिया, जैसे जिम के पास दे द इसके बाद होती है, कुछ journal incentives, वो भी required होते हैं, इनसान को motivate करने में, satisfied होने में, यह कहते हैं, जैसे associational attractiveness, जैसे कि आपकी staff के साथ कैसी compatibility बनती है, आप कैसे उस चीज को manage करें, कि आपका सारा staff हस खेल के काम करें, इसके लिए कि आपको पता है, काफी बर जो companies होती है, चोटे-चोटे सारे उसको बोलेंगे, आप डिफरेंट मेला लगाने के लिए, उसे association बढ़ती है, कुछ parties वगरा देते है, boss वगरा party देगा कि आप आप आई, associate होई है, गुरूप के साथ, तो कुछ लोगों को यह चीज बहुत अच्छी लगती है, कुछ लोगों को लगत कंडिशन है, तो इस तरह की चीजे भी बहुत लोगों को अट्रेक्ट करती है, working condition, तो यह कुछ लोगों को यह incentive अच्छा लगते है, किसी को यह उपर वाले specific incentives अच्छे लगते है, कुछ को opportunity for feeling, engage participation in the course of event, आपको कुछ event हो रहा है, बड़ा event हो रहा है company का, तो आपको उसको participate करने का मोग का मिले, कि आप आईए, यहां पर dance कीजिए, या कोई भी performance दीजिए, कुछ लोग इस चीज की opportunity, जो है incentive से अच्छा लगते है, कुछ लोगों को communication की condition अच्छी लगते है, कुछ लोगों को लगते है, मैं direct boss से बात कर सकता हूँ, ऐसी condition होनी चीए, मैं अपनी problem बता सको, कुछ लोगों को लगते है नहीं, ऐसा नहीं होना चीए, तो सब की अलग requirement होती है, तो इन्होंने 8 चीजों में divide किया है, जो इंसान को motivate करती है, चीजे specific inducement और journal incentives, ठीक है, दोनों चीजे यह बताते हैं कि important है, और सिर्फ इंसान economic man नहीं है, economic incentive ही उसके लिए सिर् आपके पास इतना पैसा मिल गया, आपको की खाना मिल गया, अभी company कह रही है कि नहीं, आप आके यहां पे भी खाईए, आपको छे बर खाना दे रही है company, तो उसके value होगी, नहीं होगी, यह बता रहे हैं कि जो economic reward होता है, यह पैसा हो गया, कोई भी चीज, यह ineffective होते है, ए यह कहा है, inducement cannot be applied mechanically, और यह बोल रहे है, inducement जो mechanically applied नहीं करनी चीए, कि सब को पैसा दे दिया, 10,000 रुपे सब को bonus दे दिया, किसी को पैसा पसंद है, किसी को कुछ और चीज पसंद है, तो हर इनसान को उसकी demand और उसकी situation, उसकी particular, उसकी किस चीज की need है, उस हिसाब से उसक को एक चीज ही दे दी जाए, यह कहा है, कि जो इंडूसमेंट का method है, यह पूरा dynamic process है, इसमें experience होना चाहिए, और imagination होना चाहिए, यहन कि पता होना चाहिए, आपके senior most को कि आपको किस चीज की requirement है, आप किस चीज से अभी खुश होने वाले हो, आपको किस चीज का दुख हो organization as we see earlier, is a system of consciously coordinated activity, जैसे हमने पहले देखा, formal organization क्या है, कुछ लोग आते है, एक objective होता है, सारे लोग काम करते है, कि हा, मुझे education देनी है, या मुझे कोई भी system करना है, सारे लोग आये, coordinate हुआ, तो इसको बोलते है, formal organization, इसमें क्या होता है, the people are able to communicate, एक दूसरे से communicate कर पाते ह है, वो are willing to contribute action, कुछ contribute करेंगे कुछ action के लिए, या एक common purpose होगा, उसको पूरा करेंगे, company में आया, काम किया, ये formal organization हो गया, ये बोल रहे है, communication, willingness to serve the common purpose of three elements in a formal organization, ये तीन elements होते है, जिससे formal, जो कोई भी organization हो, formal organization का मतलब क्या है, informal आप कोई भी काम नहीं कर रहे है, सिर्फ formally जो है, जो है, जो आपको काम दिया गया, जो टास्क दिया गया, उसको कह रहे है, वो काम किया, तो ये बोल रहे है, there can be no organization without person, अब इनसान तो इनसान है, वो सिर्फ formal machine की तरह काम नहीं कर सकता, जो पहले है, देखे, फ्योल ने, ठीक है, फ्योल अभी पढ़ेंगे, फ्योल इनसान जो है, उसके अंदर feelings भी है, वो अलग तरीके से उसकी बहुत चीज़े उसको और चाहिए, जिससे वो अच्छा जो उसका गोल है, वो अच्छा गोल की तरह बढ़ सके, ठीक है, तो वही चीज़े, formal organization, informal, formal में क्या हो गया, इनसान आया, काम किया, चला गया, अपना communicate भी किया, तो सिर्फ काम से रिगार्डिंग, कोई भी किसी से interact किया, तो काम से रिगार्डिंग, वो होता है, formal, यह बलता है, more than person, their service or act should be treated as a constituating an organization, तो यह बलता है, organization सिर्फ formal तरीके से नहीं चलती, जो इनसान की services और act है, उनको अलग तरीके से देखना चीए, जैसे willingness can be expressed अब कोई willing है, कोई company में बहुत अच्छा काम करना चाता है, हो सकता है, कोई loyal हो, कोई solidarity को देखता हो, कोई strength organization की strength को देखते हो, अच्छा काम करता हो, तो बलता है, सबका एक अलग action होता है, अलग एक informal, informal भी एक organization होती है, सिर्फ formal पर काम नहीं चलता, यह बलता है, it implies surrender of a person conduct and depersonalization of personal action, अगर हम यह चीज़े हम सिर्फ देखे कि formal organization है, इसका मतलब तो इनसान की जो personal feeling है, यहन कि वो सिर्फ उसको काम से काम मतलब है, किसी और चीज़े मतलब नहीं, personal action जो है, वो depersonalize होगे, वो अपनी किसी से शेयर नहीं करता है, कोई बात, सिर्फ काम से regarding बात करता तो यह बोलते है, यह होती है, formal organization, जिसका सिर्फ एक मोटीव होता है, यह कहते है, willingness, positive, negative, in term of net satisfaction or dissatisfaction experienced by each individual, यह कहते है, उसके बाद यह कहते है, cooperation, there must all be an objective or purpose, cooperation के लिए बोलते है कि एक objective होना चीज़े, purpose होना चीज़े, unless a purpose is accepted by all those who are, who affects, efforts constitute the organization, it will not stimulate cooperative action, ठीक है, वही बात बो परपज होना चीज़े, organization का, सभी लोग उस purpose की तरफ आगे बढ़े, तो इसको बोलते है, formal organization, it may be useful to distinguish between cooperative and subjective aspect, अब यह बोलते है, cooperative aspect कोन से होते है, subjective aspect कोन से होते है, अगर इसको हम differentiate करें, तो objective purpose के लिए बोलते है, कि जो कोई भी communicate करना, कोई सी के साथ भी, it is believed to buy a contributor to be determined person, पर cooperate करें और subjective, दो चीज़ों को हम समझ रहे है, cooperative में क्या है, cooperate करें सभी लोग, एक objective purpose है सबका, कि यह goal है, organization का, यह हमें पूरा करना है, ठीक है, again, a distinction has to be made with an organization purpose और individual motive, अब इसमें भी दो purpose होते है, एक individual का purpose अलग है, individual motive अलग है, organization का purpose है, organization का मतलब क्या है, organization चाहती है, profit मिले, individual चाहता है, मेरे को भी incentives मिले, तो यह बोलता है कि दोनों अलग चीज़े होती है, अब जो individual motive होता है, is internal, personal और subjective, यह subjective होता है, ठीक है, यहनकि इनसान की सबकी अलग नीड होती है, लेकिन जो objective होता है, वो common purpose होता है, company के लिए सबको काम करना है, यह objective purpose है, अपने सब के internal motive है वो subjective चीज़े है, ठीक है, यह दोनों चीज़े बताते हैं, इसके लावब यह बताते हैं, देखिए, in an organization, the accomplishment of common purpose, through the person contributing towards, it can be achieved only through communication, और यह बोले, common purpose जो है, जिसको objective purpose भी बोलेंगे, यह कैसे अचीव होता है, जब सारे लोग मिलके एक ही काम करें, और एक ही objective की तरफ आगे बड़े, अब दूसरी चीज़ है कि informal, उसमें अलग है, जो internal motive होते हो, informal में आएंगे, यह बोलते है method of communication में भी verbal, अभी इसमें communicate कैसे कर सकते है, verbal भी, written भी, observational भी, कैसे भी आप कर सकते हैं, देखिए, अब देखिए, बरनार्ड ने चार करेक्टेस्टिक्स डिफाइन किय कहला, system, depersonalization, specialization, और informal, यहन कि formal organization में भी informal organization है, ठीक है, यह बोलते हैं, और formal organization क्या होगा, एक system, काम करने का system है, यह इंसान यह काम करेगा, यह वाला यह, यह वाला यह, सब का लग लग है, depersonalization, यहन कि आप personal अपनी कोई activity नहीं घुसाएंगे इसके अंदर, जो काम की requirement है है, वो ही चीज़ define होगी, तो वो होते है, depersonal, यहन कि आपके personal views उसमें आप नहीं जबरदस्ती induce करेंगे, specialization, जिसको जो specialization है, वो उस हिसाब से काम करेगा, और इसमें भी informal organization है, अब आगे हम पढ़ेंगे informal organization क्या होती है, यह देखिया, अब होगी, पर, formal हमने पढ़ा, एक objective है organization का, वो उसे achieve करना है, लेकिन आप आगे, informal organization, इसमें बताते है, individual in the organization, continue to interact, continuously interact, एक इनसान जो है, interact करता रहता है, अपने personal relationship उसके बन जाते है, ठीक है, organization का अलग परपज है, उसके personal कुछ relation, आपके कुछ अच्छे दोस्त बन जाएंगे, जिनके साथ आप party करेंगे या गूमेंगे, तो ये उनके साथ आप discuss करेंगे, उनके साथ बोलेंगे, हायर मुझे ये काम मिला है, उसको ये काम मिला है, हमें ये achieve करना है, यानकि आपका objective, informal, जो आपका organization है, वो आपके formal organization को कैसे beneficial है, ये इस पूरे topic में बताने की कोशिश कर रहे है, ये बोलने कि लो indefinite है, इसका कोई define नहीं है कि क्या goal है, structure-less है, सब के अलग need है, अलग तरीके से बात करते है, अलग सब के साथ bonding होती है, ये shapeless होती है, ठीक है, ये shapeless भी है, structure-less भी है, indefinite भी है, ये बोलते है, serious impact on the member of the formal organization, thereby bringing a continuous interaction between formal and informal organization, ये कहने कि बहुत impact पढ़ता है, एक member के उपर formal organization क अगर continuous interaction होता रहे, formal और informal organization का, ये बोलते है, informal organization to be effective, must always establish a formal organization within it, एक informal organization to be effective, अगर एक informal organization को भी effective करना है, तो एक formal organization के कुछ जो rules है, वो चीज़ उसमें होनी चाहिए, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, 5 लोग अगर कुछ भी event होगा, कोई party होगी, जैसे कि लोग जिसमें interact कर सके, 5 different company के लोग आए, और interact कर रहे हो, ठीक है, उनके कुछ personal चीज़े हैं, या आपस में भी एक ही company के चार लोग है, अलग अलग department के आपस में interact कर लें, लेकिन उनका काम क्या interaction के साथ, informal के साथ, formal जो company है, उसका जो main objective उसको आगे बढ़ाए, तो बोलते है, informal organization भी effective हो सकती कर उसके अंदर, formal organization के, जो है, establishment हो, यह बताते है, formal organization, create informal organization, as a mean of communication, and protect the individual from domination of formal organization, और formal organization में भी informal organization, जो है, वो होनी चाहिए, और informal organization, formal organization को protect करती है, अभी देखे है, हमने काफी बार दिये पढ़ा है, काफी company क्या होती है, बहुत अच्छा काम कर रही होती है, लेकिन वहाँ individual ज organization उस company की इतनी अच्छे नहीं है, लोग आपस में interact नहीं करते हैं, या इतनी अच्छे से event जो है, वो discuss नहीं होते है, या interaction नहीं होती है, या उनकी inducements का ध्यान नहीं रखा जाता है, तो यह बोल रहे है कि उनकी जो requirement है, उनका ध्यान नहीं रखा जाता है, उनके बीच में communication organization प्रोपर नहीं हो पारी, तो इसलिए जो informal organization है, वो प्रोपर ली नहीं चल पाती, इस वाज़े से काफी कमपनिया खराब हो जाती है, और बहुत ज़्यादा समय तक नहीं चल पाती, तो यह बतारे है, formal organization को चलाने के लिए informal organization जो है, उसको भी strong होना चाहिए, उसको भी protect कर बहुत ज़रूरी है, यह बोलने, they are independent aspect of same phenomena, same phenomena लेकिन different aspect यह इसके अंदर है, यह पताते है कि organization are quite unaware of widespread influence, अब organization को काफी बर ऐसा नहीं पता होता कि बहुत influence है, काफी अलग-अलग लोगों का attitude है, अलग-अलग agitation है, एक organization के अंदर सब लोगों के अलग-अलग कुछ problems होते है, किसी को पैसा कम मिल रहा है, किसी का boss उसको डाट रहा है, ठीक है, किसी को छुटी नहीं मिलती time पर, तो सबकी अलग requirement है, अलग attitude है, यह बोलते है, this is equally true for कोई भी organization, चाहे political organization, government, army, church, university, सबके अंदर यह चीज होती है, और यह बोलते है, one cannot understand an organization from the organization chart, एक चार्ट से आप organization को नहीं पढ़ सकते है, कि यह boss है, इसके नीचे यह काम कर रहा है, यह काम कर रहा है, इनके नीचे यह काम कर रहा है, और सिर्फ rules और regulation से नहीं समझा जा सकता, हमें उसके जो उनके जो personal behavior है, personal interaction उनको भी समझना बहुत जरूरी है, तो इसलिए बोलते है, it is important to learn an organization ropes, यह समझन जो भी informal society के अंदर या informal organization चीज़े हो रही है, तो किसकी क्या requirement है, कोन क्या चाहता है, किसके अंदर क्या feelings है, यह चीज़े भी थोड़ी बहुत समझनी बहुत जरूरी है, यह बोलते है, personal integrity, self respect and independent choice are the function of informal हो जाए, अब यह formal में हमने पढ़ा था, अलग लग चीज़े थी, informal organization जरूरी है, independent choices, कहां पर काफी पर यह इनसान चाहता है, कि मैं जो चीज़े बता रहा हूं, उसको सुना जाए, और उसको पर act किया जाए, चाहे मैं junior हूँ, तो यह बोलते हैं, यह choices जब मिलती है, तो informal organization वो strong होती है, और informal strong होगी, तो formal automatically strong होगी, यह करते है, Bernard feels that informal organization should be not be viewed as unav unavoidable, informal organization को avoid की तरह, unavoidable, avails की तरह नहीं देखना चाहिए, जबकि हमें यह बोल रहे है कि, asset that where they do not exist, their need to create as they perform a number of function, और जहां पर informal organization नहीं होती, उसको बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर formal organization को sustain करना है, तो informal organization को भी चलाना बहुत ज़रूरी है, साथ-साथ में, ठीक अब इसके उपर यह क्या कहते है, यह बोलता है, he did not agree with the traditional concept of authority, इन्होंने के traditional views of authority का मना कर दिया, इन्होंने यह का, acceptance are the basis of authority, इन्होंने यह का, कि अगर यह बहुत है, अगर इसकी बात इसने दस लोगों को कोई बात कही है, और दस के पांच या या दस के दस ने वो बात नह तो authority जो है, यह junior के पास होती है, senior के पास नहीं होती, इन्होंने ऐसा बोला, कि अगर यह इनकी acceptance होगी, तो ही इनका authority मानी जाएगी, अदरवाइस इनके पास कोई authority नी है, यह मान दिया जाएगा, यह बोलते है, he defines authority, authority को क्या बोला इन्होंने, the characteristics of communication, या order, in a formal organization by virtue of which is accepted by a contributor to or a member of organization as governing the action he contributes, that is determined what he does and is not to do so for an organization concerned, वही बात पोलें, कोई भी order दिया जाता है, कोई भी किसी के authority अगर चेक करनी हो, तो वह पता है कि जब इसने अपनी authority जो है, उसको इनकी induce किया, यह बोला कि मेरी authority, यह काम तुम करो, और यह इनसान मानेगा या नहीं मानेगा, उस authority है या नहीं है, यह बोलते है कि यह जो चीजे बहुत subjective और objective aspect है, इसके अंदर, यह बोलते है, the former implies the acceptance of communication as authority, ठीक है, और यह बोलते है, later is concerned with the characteristic of communication by virtue of which it is accepted, पहले में बोलते है कोई order दिया गया, क्या order दिया गया, formal organization by virtue of what is accepted, by a contributor or to a member of organization, जो accept कर लिया गया और क्या accept नहीं कि तो इन चीजों पर डिसाइड होता है, दोनों की subjective और objective aspect क्या है, ठीक है, इसके बाद कहते है, individual in the organization accept authority only when the following four conditioners are obtained separately, कोई भी इंसान किसी की authority तम मानता है, जब चार चीजे यह satisfy और कौन सी चार चीजे हैं, देखें, सबसे पहला है, communication is understood, देखें, अबर किसी ने कोई command दी, अपनी authority का use किया, boss ने बोला इसको, आप ये काम करके लाओ, ठीक है, ये subordinate ये boss है, इसने बोला ये काम करो, अब ये इतने अच्छे से समझा नहीं पाया इस काम को, अब ये communication line है, जो understood नहीं था, तो इसको ये काम समझ नहीं आया, अब इसका intellectual level इतना है नहीं कि ये काम ख इसने boss ने बोला, आप ये काम करके लिए, दो काम हो सकते, एक तो परसनल काम बोले, जैसी का आर्मी के अंदर देखिया, आर्मी के अंदर अभी थोड़ा से विवाद हुआ था थोड़े दिन पहले, क्या हुआ था, कि सहायक जो सिस्टम था, कि जो superior होता था, वो junior जो भी पिने junior होते थे, जो नया जोईनी होता था, उसको बोलते थे, मेरे बच्चे के लिए, बच्चे को स्कूल से लाना, ले जाना, बीवी को घुमाना, या इस तरह के काम, ये शोपिंग करके लाना, कुत्ते को नहलाना, या ये सब काम करना सहायक सिस्टम के अंदर था, अभी अगर इस तरह का काम के लिए, एक सर्वेंट बना दिया जाएगा, तो हम ये चीज नहीं मानेंगे, तो कही नहीं अधियी अधियोटी वाइलेट होगी, तो इस केस में बोलने है, और जो आर्मी में आया, वो देश के लिए लड़ने आया, देश के लिए वो काम करने आया, अगर आप परसनल नोकर बना लेंगे, तो वो काम नहीं करेगा, तो भही बात बोलने कि अगर और और परपस से कोई काम नहीं होगा, तो हो सकता है कि इसकी अथिर्टी डिनाई कर दी जाए, और इसका जो है, इसने जो डिरेक्शन दिया, कमांड दिया, उसको नाम आना जा लेकिन कुछ को लगता है कि नहीं यार मैं और ज़्यादा बैठ के काम कर लेता हूँ, तो इंट्रेस्ट जो अब तक नहीं है, उस चीज को वो काम नहीं देना चाहिए, दूसरा, किसी को सक्पोज करी सोफ़वेर पर काम करना पसंद है, किसी को फिल्ड वर्क काम करना पसं पसं पसंमें आउस के क्या काम कर सकता है नहीं कर सकता है, सबहुँ किई अप किका क्लर को क्लर को क्या क्लर को बोलता है कि आप यह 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 कंत क verm available के अचिए काम अझे कमिस्टेंट कशीट का यह या तो properly समझाया है नहीं गया, या organization purpose के इसाफ से नहीं है, जो आपने command दी, या personal interest नहीं है, compatibility नहीं है, जिस इंसान को जो दे रहे हो, उसके interest के according, या फिर उसकी physical and mental ability नहीं है, किसी का पैट उटा हो और आप बोले कि जाए ये भाग के जाए पांच मिनिट में ये चीज लेक जाए ठीक है, इसके लावा देखिए ये बोलते हैं, for the foregoing, it is evident that determined of authority lies with the subordinate, तो आपके पास authority कोई है या नहीं है, ये depend करेगा, कि आपका subordinate उस चीज को मान रहा है नहीं मान रहा है, तो authority जो है, subordinate के पास होगी, आपके पास नहीं हुई, ऐसा बर्नार्ड ने ये नया concept यह superior है, तो आपकी बात कैसी मनाई जाए, ये बोलते है, according to Bernard, it is possible under three, तीन condition होनी चीए, जिसमें ये possibility है, पहले तो च्यार condition है, कि क्यों चेज हो सकती है, जिससे आपका काम नया किया जाए, आपकी authority ना मानी जाए, ठीक है, अब ये बोलने, कौन सी तीन condition है, जो satisfy होनी चीए, तभी ये चीज़ डिफाइन करेगी, कि आपकी authority जो है, आपकी लोग corporate कर रहे है, आपकी बात मान रहे है, सबसे पहले, when the interest issue, when the order issued in an organization are according to the four condition about discuss, तो पहले जो discuss की है, पहले तो उन च्यार condition में होना चाहिए, कि क्या होना चाहिए, कि पहले आप चीज़े समझानी चाहिए, आपके personal interest में होना चाहिए, आपकी competence भी होना चाहिए, तो ये चार चीज़े जब आपकी होगी, तभी आप मानेंगे, पहली बात, या आप corporate करेंगे, कोई आपको काम दिया जाएगा, second चीज, when the order falls within the zone of indifference, या फिर आपका जो order है, वो zone of indifference में चाहिए, आपकी हम of indifference, अब बहुत पर ऐसा होता कि इंसान किसी का order नहीं मानना चाहता, लेकिन उसको ऐसा zone of difference में बाहर के लोग है, individual है, उसके parents है, या company के लोग है, उसको बोले नहीं आ रही है, तुझे काम करना चाहिए, तेर लिया अच्छा है, चाहिए उसका personal interest वहाँ पे नहीं था, ल order that cannot be obeyed, should not be issued, अब यह बोलने कि एक अच्छा executive conduct नहीं है, कोई भी order जो दिया जाता है, उसका भी एक अच्छी चीज यह होनी चाहिए, जब यह अच्छा माना जाएगा, कि आप उस तरह का order ना दे के जो नहीं माना जाएगा, आपने ऐसा order दिया, जो आपको पता है कि necessary than a preliminary education, यह बोल रहे हैं कि आपका order जो है, वो unacceptable ना हो, उसको लोग मान ले, तो उसके लिए primary education होनी चाहिए, आपके पास मनाने के चीज़े भी आनी चाहिए, कि कैसे मैं subordinate को मना सकता हूँ, कौन-कौन सी inducement उसको मुझे देनी है, ताकि आपकी जो है, आपकी authority जो है, मानी चाहिए, जब ही जो जूनियर है, कोपरेट करता है organization में, पहला तो चार चीज़े, यह कि कमार्ड दी वो सही होनी चाहिए, second, zone of indifference में होना चाहिए, third, zone of indifference में नहीं है, तो भी भार के individual कोई भी इसको zone of indifference में ले आए, अब zone of indifference क्या है, यह बोलते है, देखिए, को चाहिए, जो माना भी जा सकता है, नहीं भी माना जा सकता है, acceptable भी है, और नहीं भी acceptable है, और थर्ड बोलते है, जो unquestionably acceptable है, जो बिल्कुल माना ही जाएगा, order दिया, और order मान लिया गया, तो इसको बोलते है zone of indifference, तो यह ही बोलते है, last category comes under zone of indifference, यानि कि ऐसा zone जिसके अ उसे order को follow कर रहा है, जो order दे रहा है, दोनों के बीच में अगर indifference रहेंगे, zone of indifference के बीच में होगा, इस zone में होगा, तो वो चीज मानी जाएगा, यह ही बोलने, zone of indifference will vary depending upon the inducement, आपको क्या-क्या inducement दी जाती है, उस हिसाब से भी zone of indifference vary करता है, किसी को चाहिए, मुझ समझने की जरूरत है, और उस हिसाब से zone of indifference is vary करता है, उसको समझने की जरूरत है, यह बोलता है कि when the inducement is not adequate, the range of order that will be acceptable will be limited, अगर आपके inducement adequate नहीं है, सबोज कि यह किसी को requirement है, कि मुझे prestige मिले, ठीक है, यह मुझे opportunity मिले एक company में, organization में grow करने की, आपको company एक लाग रुप पोस्ट पे हैं, यह नीचे वाली कोई पोस्ट पे हैं, और आपको वही बना के रखे कि आप 25 साल वहीं रहेंगे, तो भी आपका order जो है, chances होते कि आपका order माना जागे, जब इनसान को यह लगने लगे, कि मेरा promotion नहीं हो रहा है, अब आपका promotion आपको लगे नहीं हो रहा है तो आप चीजे मानना बंद कर देंगे, आपको जो order seniors के मानने बंद कर देंगे, ते बोल रहे हैं कि executive in the organization should be conscious of zone, अब जो है organization में जो executive उन्हें पता होना थी किस zone में कौन क्या है, और कैसे उसको zone of indifferences में लेके आना है, ठीक है, तो इस पार्ट में इतना ही था, second part में बची कर दियू